Hello everyone, welcome to bpscadda. BPS Adda पर आप सभी का स्वागत है। 66th BPSC mains, Bihar CDPO mains और 67th BPSC mains के लिए आज का हमारा टॉपिक है राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार की महिलाओं का योगदान। तो चलिए कवर करते हैं हम आज का टॉपिक राष्ट्रीय आंदोलन में बिहार की महिलाओं का योगदान और देखते हैं कि क्या रहा इनका योगदान। गुलामी की जंजीरों से आज़ादी का खुला आसमां हर किसी को प्यारा लगता है। एक पक्षी भी अपने पिंजरे से ज़्यादा खुश खुले आकाश में होता है। आज़ादी के मायने भारतीयों से अधिक कोई नहीं समझ सकता। लगभग 200 सालों तक अंग्रेजों के चंगुल में रहने के बाद देश ने करोड़ों देशभक्तों की बलि देकर इस आज़ादी को प्राप्त किया और इस आज़ादी के लिए बिहार में राष्ट्रीय आंदोलन में महिलाओं का भी सक्रिय योगदान रहा। बिहार में राष्ट्रीय आंदोलन में महिलाओं का सक्रिय योगदान रहा। 1919 में खिलाफत आंदोलन से लेकर 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन तक सभी महत्वपूर्ण घटनाओं में महिलाओं ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। खिलाफत आंदोलन के प्रमुख नेताओं में मौलाना मोहम्मद अली और शौकत अली की माता अमीना बानो बेगम ने पटना, भागलपुर, दरभंगा और मुंगेर में यात्रा किया और यात्रा कर इस आंदोलन का प्रचार करने और चंदा इकट्ठा करने का काम किया। लगभग अस्सी हजार की रकम उन्होंने उस समय बिहार में इकट्ठा किया जो इस आंदोलन को आगे बढ़ाने में सहायक रही। 1921-22 के असहयोग आंदोलन में कई महिलाओं ने भाग लिया। इसमें अमला मुखर्जी एवं कादम्बिनी गांगुली की सक्रिय भूमिका रही। इन्होंने विदेशी वस्तुओं के बहिष्कार के साथ महिलाओं में सामाजिक चेतना जगाने, पर्दा प्रथा का विरोध करने और राष्ट्रीय कार्यों में भाग लेने के लिए प्रेरित किया। सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी पटना की कई महिलाओं ने बढ़ चढ़कर भाग लिया। इसमें श्रीमती भवानी मेहरोत्रा, श्रीमती गौरी दास, श्रीमती सी आर दास, श्रीमती हसन इमाम, माधुरी देवी, चंद्रावती देवी, रामकिशोर देवी, विंध्यवासिनी देवी का नाम उल्लेखनीय है। जब आप इस क्वेश्चन को डील कर रहे होंगे तो आपको इनका नाम क्रैम्प करना पड़ेगा। ये कुछ नाम है जिनको आपको याद करना है, अन्यथा आप क्वेश्चंस जब लिखने लगिएगा तो उसमें आपको डिफ़िकल्टी महसूस होगा, क्योंकि ये जो नाम है महिलाओं का जो राष्ट्रीय आंदोलन में जिन्होंने पार्टिसिपेट किया उनका नाम आपको मालूम होना चाहिए, तभी आप इस क्वेश्चन को इजीली डील कर सकते हैं। विदेशी वस्त्रों को बहिष्कार, शराब की दुकानों पर धरना देनी और खादी का प्रचार करने में वे सक्रिय रही। 26 जनवरी 1930 को जब कांग्रेस ने स्वतंत्रता दिवस मनाने की घोषणा की तो पटना में गौरी दास के नेतृत्व में तिरंगा लहराया गया। देखिए, सारे नामों को जहां तक याद करने की बात है तो आप ये सोच रहे होंगे कि सर इतना नाम कैसे याद हो पाएगा। आप दो चार बार जब इस क्वेश्चन को राइटिंग प्रैक्टिस में लीजिएगा तो अपने आप ये आउटफ्लो हो जाएगा, अपने आप ये फ्लो में आपका नाम आने लगेगा नोटबुक पे। आप जब कॉपी एग्जाम में आप जब लिखिएगा तो ऑटो में ये जो सारे नाम हैं आपके एग्जामिनेशन हॉल में याद हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले आपको इस क्वेश्चन को दो तीन बार लिखना है खुद से और देखना है कि क्या आप लिख पाने में सक्षम हो पा रहे हैं या नहीं हो पा रहे हैं। राष्ट्रीय आंदोलन के रचनात्मक कार्यक्रमों में भाग लेने वाली महिलाओं में अग्रणी नाम प्रभावती देवी का है। वे जयप्रकाश नारायण की पत्नी और ब्रजकिशोर प्रसाद की पुत्री थी। उन्होंने काफ़ी समय गांधी जी के साबरमती आश्रम में बिताया था। स्वदेशी के प्रचार प्रसार में भी इन्होंने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। इस क्रम में उन्हें जेल भी जाना पड़ा। 1946 के बाद वे चरखा को महिलाओं के बीच लोकप्रिय बनाने में सक्रिय रही। कदम कुआं, जो कि पटना में स्थित है, कदम कुआं में उन्होंने महिला चरखा समिति की स्थापना की। उन्होंने गरीब महिलाओं को शिक्षा और रोजगार के अवसर उपलब्ध कराने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। 1942 के भारत छोड़ो आंदोलन में ब्रिटिश सरकार के विरोध में होने वाली आक्रामक गतिविधियों में भी महिलाओं ने भाग लिया। इसमें भवानी मेहरोत्रा, रामदुलारी सिन्हा, रामस्वरूप देवी, कृष्णा देवी, तारा रानी आदि महत्वपूर्ण थी। इनमें तो कुछ ने सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय से ही अपनी भागीदारी बनाई रखी। इनमें से कई महिलाओं ने सरकारी भवनों पर तिरंगा लहराने, थानों और डाकघरों को निशाना बनाने में हिस्सा लिया। एक अलग उदाहरण आशा सहाय का है। वे 1943 में नेताजी सुभाष चंद्र बोस की आज़ाद हिंद फौज में शामिल हुई और नर्सिंग कोर की सदस्य बनी। 1946 में वे जब जापान से स्वदेश लौटी तो महिलाओं को हथियार चलाने के लिए प्रशिक्षित करने का काम करती रही। इस सक्रिय योगदान के साथ परोक्ष रूप से अनेक महिलाओं ने अपने परिवार के पुरुषों, पति, भाई एवं अन्य लोगों को प्रोत्साहन देने और सत्याग्रह के क्रम में चोट खाने वालों को सहायता और चिकित्सा सुविधाएं भी उपलब्ध कराई तथा महिलाओं में राष्ट्रीय चेतना जागृत करने में भी उनकी भागीदारी प्रशंसनीय रही। तो ये तो था आज का हमारा वीडियो। अगर आपको हमारा प्रयास अच्छा लगे तो इसे लाइक और अपने दोस्तों को भी शेयर करना ना भूलिएगा। तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।